हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू दू डॉक्टर्स बायोलोजी या लेक्चर मदे आपन पाना रहोत क्लास 10 चा साइन्स पार्ट टू मतिल तिसरा टॉपिक जैसे नावा है लाइब प्रोसेसिन लिविंग और्गेनिजम पार्ट टू पर हिले दोन आप टॉपिक आपन लाइब करा वीडियो वाला लाइक करा वो काहे डावता सेल तरते तुम्ही कमेट मते विचारा ठीक है तरमक्त आपन बोग आता लाइब प्रोसेसिन लिविंग और्गेनिजम पार्ट टू ओके पार्ट वन सा तुमी जर अब्भास केला सेल मंजे लाइब प्रोसेसिंग ल सेक्षिल रिप्रोड़क्शन त्याजबर अबर्बर रिप्रोड़क्शन और्ड टेक्नोलोजिंग रिप्रोड़क्टिव हेल्थ आनी पॉपुलेशन एक्स्पोशन है चार पॉइंट है टॉपिक मदे आप लेला कवर करा चेथ सोपे टॉपिक हाहे बंजे पाटे माख च लेक्शर मदे अपन लिविंग और्गनिजम मदे लाइफ प्रोसेस इस मंजे न्यूट्रिशन कस तंचा मदे एनर्जी सिंथे इसकशी तैयर होती है आपन पाहलो तो है लेक्शर मदे फक्त है टॉपिक मदे रिप्रोड़क्शन सोता सर के और्गनिजम कशी तैयर के लिए जाते है आपन है लेक्शर मदे पाना रहा होत बोग्या आता लाइफ प्रोसेस का यस्त लाइफ प्रोसेस वह स्टेडी अर्लियान लाइफ प्रोसेस प्रोसेस मंजे लाइफ प्रोसेस का यस्तित तर लाइफ लिविंग और्गनिजम मदे होना रहा है वेगवेगड़ा प् क्यों जे एक खाट्या लिविंग और्गानिजम ला एनर्जी ची गर जासते मझे यह कि असना रहे तो न्यूट्रीशन ची गर जाए जैसे कि दाइजेशन अपन जे खाने ब्रेक्डान होसाथ में रिजेस्टिव सिस्टीम इसाथे पर राकरची लाहिव प्रोसेश है मैं जे लिविंग ऑर गानिसम मन्ते होथसनरां वेग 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 व्यादा प्रोसेश आर कौल ऑल असेंचल फोर एच लिविंग ऑर्गानि पर बरहा प्रोस्स वेट रिक्त एक आजुनिक प्रोसेस इंपर्टन आई यह थी रिप्रोडख्शन वन आप वनमोर लैफ प्रोसेस अपरस इन ट्रिविंग और्गेनिजम इसी जाना है आ ये पन एक इंपर्टन अशे पाहे क्ये पाल त्या लाकाहा हूँ अपन लिगानिजम मैं ये अठाहिक है और ओर्गैनिजम ला अलाइव थेवन्या साथी माझे रिप्रोडुक्षण ड़स नाटहीज रिमानिजम तु रिमेन अलाइव बट इत हेल्पस तु दमेंटें ट स्पेसे फ्रेश्ष्ट अजयगम अमने रिप्रोडुक्ष्ण एकम पुल सरी ज नाइम ज़े में तियार्गानिजम Faith पर फिर्म अत्रापे रिप्रेट्चिन संपयघी दर्लाइव कल्डी अतरथर्चिन काल हे ऑपल वियर यह तुल है क्विदेड अनंपलाइख प्रिचोन इस टन्दाएख अरिडिसल्ड ढानिसल्ड घरंड insight production it is one of the various important character of the living organism and it is responsible for evolution okay जए एक important process है नवीन organism कि वा नवीन इंडिजन तयरक्रने सती ज़िए लिविंग और गनिजम धेस नरे ज़िएक इंपसंतर्दना प्रोसेस है तेसो बोरबर हे जी अज़ी इंपस्पीन आ है नवीन ओर गनिजम तयारकने सती थे ये रिस्पोंसिबल पना है इवल्युशन साथी उद्करांती साथी पन हे इंपॉर्टन्ट प्रोसेस है कि जा दोर्य का ओना रहा थ़र न्यवीन स्पेशिस तयार हुचकते थिए अप्रव्र बाढ़ता न्यवीन डेवलोप्मेंट होन रहा और। और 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 ग्रोलोप्में नो ना मझे दोन टैपए एकायए असेक्शल रिप्रोडक्शन दुसरा यह एक्षियल रिप्रोडक्शन काया भूग अपन असेक्श रिप्रोडक्शन मंझे कास ना रहा है इन वर्मेंट पर अनली वन पैर इन मिजैंट हम आए फक्त वन परित था दो तो there is no gamet formation in the asexual reproduction अनि तेचा अपोसित आया ते sexual reproduction it is the form it is the formula by two parents it is the responsible sorry there is the involvement of the two parents and there is the requirement of the gamet fusion gamet formation होना रहा है gamet fusion होना रहा है त्या दोरे का होतास्ते तर sexual reproduction होतास्ते बगाब asexual reproduction मदे only one parent are present and sexual reproduction मदे there is the requirement of the two parents there is the requirement of the gamet formation and there is a requirement of the fusion of this gamet आशा प्रकारे काया है तर ते दोन टाइप है आपन डिटेल मदे हाद दोनी टाइप साब बैस कना रहा है लेक्षर मदे आपन और सेक्षिल रिप्रदक्शन साब बैस को रहा है बोगे आपना असेक्षिल असेक्षिल रिप्रदक्शन काया है तरह मदे काय काय स्टे पहेत देबुगा अपन बगा असेक्षिल रिप्रदक्शन इस द फोर्मेशन और नियृ आपन प्रॉन ये विदाऊट आपन इद दोंगे तो तैयार ही होतने तो दिफरेंट गयमेट गयमेट मंझे अचा मदे मेल अनी फीमेल असकाई से प्रेटन से तया मदे फक्त सिंगल पैरेंट्ट इन वाल असता नहीं एक लिए अज पैरेंट पासु नवीन ओर्गानिजम तो तरो तो तो अनि त्या मोल काया असना रहा है दो न्यू और यू तो ताहर वान रहा है तो कसास तो एक्जाटली सिमिलर टुदअ पैरेंट मगा मंझे बागा त्या मदेखाय जाला तर सिंगल पैरेंट असले मोलो तित रीकम्बाइनेशन मझे जने टीकरी कम्बाइनेशन तीत जालने जर सेक्शेल रिप्रोडाक्शन में देकाया मद हो रहा है genetic recombination होतना है genetically अप्स्प्रिंग है genetically parent चा सिमिलर असेथ मंझे लग्षा थाला the new individuals आर एक genetically or similar as as to parent मंझे parent चा सिमिलर ते असेथ मंझे है काशा है तर uniparental reproduction मुंत्या पनला uniparental मंझे हैं चा मदे single parent हाई इन वोलस तो ते कशा कशा अकर से होता तर माइट्रोटिक सेल डिविजन मझे हितका होना रहा है माइट्रोटिक सेल डिविजन होते है त्या पेनेंट मदे आणि त्या पास नवीन इंडिविजल थे तयार होता से बागा है जा मतला एक ड्रॉब एक हाई तेर इस दो जनेटिक recombination so there is the not evolution or new there is a chances of revolution is very less मझेट evolution होने क्यों नवीन recombination नवीन स्पेसेस तैयर होने है चैसे कशेट कमियास ना रहा है ठीक है और सेक्षिल रिप्रोडक्शन बगा है जा मदे आप लाल नेक्स्ट बागाई जाहीं कि C Nord Guy जाहीं कियाई आथा असेक्ष्ण रिप्रोडक्शन माद यस नारे टाप्स अपलजाला दोन प्रकारे टाइप अब वेस खारा जिता जामदे युनिसेललर आर्णेजम मादे आनी मल्टिसेलिललर आर्णेजम चे टाआप व्केν टाइपस अप दो असेक्शुल रिप्रोड़क्शन वागा उनिसेलिलर और गनेजम अदे काया है आपन पहले लन्दा भोगया थे बाइनरी फूजन, मुल्टिपल फूजन अनी बडिंग यह तीन पॉइंट अपलेला कि वाद तीन टाइप काया कराचेत युनिसेलिलर ओर्गनेजम मध्या ब्सकाराइचे अडि मुल्टिसेलिलर और गनेजम्म अदे चैन रिजन बडिंग वेजिटेटीव प्रोड़क्शन अचल्डेटीव प्रोफित्यजन अनी पास्टायप पहाएच्टे ओसेक्शेलिलर डिपर्डेक्शन मुल्टिसेलिल्यल एंड टू और गनिजम् और टू सेल्स आर प्रोडिस्ट मुझे बाइनरी मंचे चाइवाना रहा है तरे एक डिवीजन जाला नंतर तया मते दोन सेल इतर टायर होते तेला काया मनता पना बाइनरी सेल्ड डिवीजन की वाइनरी फीजन उके पगा है कशेया तर इूनिसेललर मदे हैं आफ तो सेल्फ रेजना एंटीस निटोरियो फ्रीटिके है डिटोटोर्टोर्ट इस्ता रहेत मदे सेल्फ्ट्रMAN specung अवर्विजिन राया सेल बाइनरी फिजन बगाए कुणा मदे होता से तर प्रोक्योरिटिक्स मदे में बैक्टेरिया कि वा प्रोटिस्टा मदे अमीबसर के परमिशं युगलीन युगलीन जसार के यहां मदे का होते तर binary fusion औरे reproduction होतास तर याज़ बरबर यूकारिटिक सेल और यूकारिटिक और गनिजम मदे लिया cell और गनिली मदे मंजे स्माइटो कांडरिया कि वा क्लोरोप्लास्त अशा सेल मदे अशा सेल और गनिली मदे तर ये रिप्रोडॉक्शन होतास तर बाइनरी फिजन दारे अट ऐज मदे ट्पन टाइप हैत मंजी बाइनरी फिजन चे टाइप हैत अन दे बेसिस ओप द एकसिस अप फिजन जितन्चा अमदे कोंटे आपक्सिस ने तैंची डिवीजन जाले तया बोरुन कायातर तर ये ज वाइनरी फीजन तीन टाइप आहेत अन्द बेसिस ओब द्यौन अपन काय करते है तिन टाइप बगा पहला है थे सिंपल बाइनरी फिजन ओकर सिंद प्रोटिस्टा लाइक अमीबा अमीबा मदे का होते तर अशा प्रकारे डिविजन होते सिंपल मंझे हेला काया सते तर कोंता ही प्लेन नाए मंझे अकर सिंद एनी प्लेन मंझे कशा ही प्रकारी तया मदे डिविजन होते एक अशा प्रकार सिंपल बाइनरी फिजन नेग्स्ट आपलिया कड़ है । याद रहां सब्सक्राइब इतर परेंसे लॉके सब्सक्राइब नई ट्रांसवर बाइनरी स्बीजन सब्सक्राइब तिस राहे आपले कड़े लॉंजिटुनेली बाइनरी फीजन लॉंजिटुनेली बाइनरी फीजन हे कुना मदे होते हैं तर युगलीना मदे युगलीना चा बगा शेप आशाप्रा करें तया मदे काया सते हैं तर एक फ्लैजिला असते हैं फ्लैजिला तेची बोडी और एक कर दो लॉन्जिटुनल बाइनरी फीजन ओके लख्षा तहला है जाल बाइनरी फीजन नेक्स्टाहे अपलिया कडे मल्टीपल फीजन है काया तर अपोजिट तो दो बाइनरी फीजन आता आपन पहलो होता की मल्टीपल फीजन मदे इट इस अपरस इंद इड फियोरेबल क्या साय एड़ वर्स कंडिशन बगाता कसा होते है दूरिंग दे एड़ वर्स कंडिशन अप दे अमिवा तो अमिवा स्टॉप दे फॉर्मेशन अफ शीडव पोडिया एंड बिकम राउंडेड एंड प्रोटेक्टिक टी कवरिंग आरांड प्लाज्मा में में जे बगाए अब दे लेक्व पोड़ एंड लेक्व वाटर अशा प्रकर्ची जवा एड़ वर्स कंडिशन तेर होता है आमिवा तेशी मोशन के वा तेशा जेका सीडोपोडिया फॉर्मेशन आइचे काह उते स्टॉप होते एक काजागी तो काह तो स्तिर होते स्थीर होते अगा करते युद्ध के बौड़ी वह होते अशा प्रकार चे कवरींग तैर कर लगते ओके त्यां कवरींग लाकाय मुशन आपन स्ट एक मेंब्रेम ट्राजमा मेंब्रेम चाब होते कई केला प्रोटेक्टिव कवरींग तैर केला अणि तेशा पासुन काह दाले तर स्ट जे प्रोट सेचिं फोडिया फोड़ के लो और देक्षे सिंग पोड़ए फोड़ी सपर सीटोप पोर्मेशन अर्बारो आणि थेजा बाध बोड़िव वहती एक प्रोट्यक्टिव कभरंग कभर शंप के लो आथा तर प्रॉटेक्टिव कभर शंप पोरिंग तयो और काया हो राए तर त्या सिस्टम मदे नुक्लियर डिविजन आकर सोतेत आणि एका पासुन आशे भरपूर त्या मदे नुक्लियस हे तायार होतेत ओके लक्षा दालो अत्ता बगा आफ्टर द फेवरेबल कंडिशन अफ्टर सुपिसियांट ग्रोथ आफ्टर फेवरेबल कंडिशन मंझे अब्श्टम मंझे जीका इनुक्लियस तायर जाले होते तयाला मंचे आपन अमीवियूल्स पसंक्ण आ रहां तर इच नुक्लियस आर ट्रांसफर इंटुद नुक्षा जाले तर इतंके आशे भरपूर आशे अमीवा तीत तायर जालेते दिवरिंग आफ्टर द वार्यव में डिवीजन स्टार्ट के लिए जवा फ्योरेबल कंडिशिन एन रहा है ती प्रोटेक्टिव को रिंग ब्रेक करना रहा एं त्या पासुन जेका है नुकलेज चिप डिवीजन जालेवती त्या प्रतिक नुकलेज पासुन भर पूर शे अमीबा तयार होना रहा है इट इस इस दो ओकर्स इन दे इस्ट मजे फंगस मदे तयार होना रहा फंगस मदे ऊकर होना रहा एक प्रकार चाह असेक्शल रिप्रोड़क्शन आया युनिशललर ओर्गनिजम मदे या मदे बगा का होते है तो स्मॉल बड्स आउट अउट कमिं आउट फ्मिंग आउट से प्रे गशिए नसारह बडीऑट्स मद ेच ने क्धें आउट्स आउट मदे तो टानस्फोर होते है तो डौकल & अंटर नक्लमें ग台灣 वरा सबस्पूर ऐसेंक लेह पाषर रेटेटेंड है आए तक्रेस कांसे सबस्थ एक सबस्थ एक नुकलियस 안हेऊ तक लीजन अनुकलिस खाले सबस्क्रेकलया तुर नेक्स्ट और दरगांचे जी ग्रोथ ही कंटीनो थे आप्टर दो सुपीसियेंट ग्रोथ बर्ड सेपरेट फ्रॉम दो पेरेंट सेल एड स्टार्ड तू अलाय इंडिपेंडली एज दॉट्र रिस्ट ऑके लक्षा ताला मांजी का रहत रहत है इस्ट जी जी अवा इस्ट जी आवा इस्ट अमांट मा जोग लुगना रहत ठीक है अचा प्रकारी का होना रहत तर तर बडिंग है टाइप मदे रिप्रोडॉक्षन होता स्थ और सेक्शुल रिप्रोडॉक्षन बडिंग बगा हेपन का चाम अधे उनिसलीलर ऑर्गनेजम मदे फंगस मदे लक्षा तालो या मदे प्वाइट का बड़ सेपरेट होना रहत एज डाटर इस्ट मुनों त्या जगू लागतेत अनि त्या इंडिपेंडेंटली त्या लाइव कोरू शक्तेत के बाते लिविंग तेंचे स्टार्ट करते अचा प्रकारी का जाला तर बडिंग है पॉइंट आपन इता कवर के लाएल बगा लक सब्सक्राइब करते हैं तो प्रेंट तुम्हीं हाव वीडियो आवर्लास नकी शेर करा काई डाउट असेल तरह माला कमेंट मदे विचारा वो तुम्हीं चैनल ला सब्सक्राइब करा ठीक है थेंक्यू